Hello everyone, welcome to Abhipsa Education For Excellence. कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप लोग जबरदस्त होंगे और अपनी परीक्षा की तैयारी अभीप्सा के मिशन 2023 के साथ बेहतरीन टाइप से कर रहे होंगे। आज हम लोग एक नए पड़ाव में पहुंचेंगे और उस पड़ाव का नाम है अध्याय नौ अवकल समीकरण। यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे। तो आज अध्याय नौ हम लोग शुरू करेंगे और ये बहुत छोटा अध्याय है, इसको जल्दी हम लोग कोशिश करेंगे कि दो वीडियो में खत्म कर दे। तीन वीडियो शायद ही जाएगा, हम तीन वीडियो तक जा, जाने नहीं देंगे। हमारा कोशिश रहेगा कि दो वीडियो में हम लोग खत्म कर देंगे। क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि ना अवकल समीकरण, अवकल समीकरण में ना अपना डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन दोनों का कंसेप्ट आएगा और दोनों कंसेप्ट तो हम लोग पिछले अध्याय में सीख चुके हैं ना, पिछले अध्याय में सीख चुके हैं। तो यही फायदा होता है जब आप पिछले अध्याय को अच्छा टाइम दे देते हो ना, तो आपका आगे का अध्याय में सेम कंसेप्ट लगना है, है ना। जो हम लोग डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में पढ़े वही देखना इसमें लगने वाला है, वही सूत्र लगने वाला है। तो इसीलिए मैं डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में ज्यादा वीडियो कराया ताकि ना ये सब, ये, ये सब जो अध्याय है इसमें आप लोग को ना कम, कम वीडियो में पूरा हो जाए, कम में बम वाली बात होती है। अगर मैं इसके वेटेज की बात करूं तो एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन आएगा एक नंबर का, बोलो एक क्वेश्चन आएगा एक नंबर का, एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, बोलो भाई दो नंबर का, और एक क्वेश्चन आएगा चार नंबर का, एक क्वेश्चन आएगा चार नंबर का। और ये ना फिक्स है कि किसमें आएगा, मैं अभी से बता दे रहा हूं। ये वाला जो है ना, ये वाला जो है, ये वाला एक फॉर्म होता है d y by d x plus p y is equal to Q. ये वाला करवाऊंगा मैं इस फॉर्म में, इस फॉर्म में आता है वाला क्वेश्चन कराऊंगा, आगे देखेंगे। यहीं से आएगा चार नंबर, फिक्स है, फिक्स है। और यहां से मैं बता रहा हूं ये, ये यहां पे ना आप लोग को बताऊं क्या क्या चीज आ सकता है। या तो कोटि के बारे में आएगा, आगे पूरा करवाऊंगा, या तो घात के बारे में आएगा, या तो वेरिएबल सेपरेशन के बारे में आएगा। क्या होता है वो अभी मैं बता देता हूं, इसको ऐसे लिख देता हूं वेरिएबल सेपरेशन। चलो अब इतना हिंदी में नहीं जाता मैं वेरिएबल सेपरेशन को, अब हिंदी में क्या ही बोलते हैं हम, वेरिएबल सेपरेशन ही नाम याद रखेंगे। ये, ये देखो, और इसको ना मैं पूरा करवा दूंगा, ठीक है। तो ये फिक्स है, एक और दो नंबर का पूछेगा ना तो या तो कोटि से एक नंबर का दे देगा या इसमें से एक नंबर का दे देगा। कोटि और घात एक साथ पूछेगा, कोटि और घात एक साथ पूछेगा, ठीक है। या तो वेरिएबल सेपरेशन से आपको क्वेश्चन देगा, इसी में से देगा, या तो एक नंबर के लिए या तो दो नंबर के लिए, एकदम फिक्स है। और चार नंबर के लिए भाई इसी में खेल सकता है। ये, ये जो मैं आप लोगों को बोला ना, 99% चांसेस है कि इसी में ही देगा, इसी में ही देगा। और एक परसेंट तो यार दुनिया इधर की उधर होती ही रहती है, दुनिया इधर की उधर होती रहती है, कुछ भी हो सकता है, हमको क्या पता। हाँ, अब कोविड आएगा क्या ही पता था। तो चलो ये सेशन में मैं सिर्फ और सिर्फ, मैं सेशन में सिर्फ और सिर्फ एकदम बेस में जाने की जरूरत नहीं है कि आप फिर से डिफरेंशिएशन को समझाऊं, फिर से इंटीग्रेशन को समझाऊं, सब समझ चुके हो। तो इसमें मैं ना अभ्यास प्रश्न लूंगा और अभ्यास प्रश्न के थ्रू इस इस अध्याय को ना फोड़ने वाला हूं मैं, इस अध्याय को फोड़ने वाला हूं, बोला मैं, इस अध्याय को फोड़ने वाला हूं मैं, ठीक है। और आप भी तो जो भी बच्चे ना इसको डायरेक्ट देख रहे होंगे ना, पिछला वाला पढ़ के आओ यार, मतलब आप मेरा Lecture ना शुरू अध्याय एक से लेकर यहाँ तक देख रहे होगे ना तो आपको पता चला होगा कि कैसे ट्रिग्नोमेट्री लिंक करवाया हूं मैं डिफरेंशिएशन से, कैसे डिफरेंशिएशन को इंटीग्रेशन के के साथ अपन कंसेप्ट लेके चले और इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन और ट्रिग्नोमेट्री को कैसे हम लोग एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन में यूज किए। अब वो सब कंसेप्ट को ना यहाँ पे भी यूज होगा, तो जबरदस्त तरीके से मैं करा रहा हूं ना, आप लोग देखते जाओ। देखो क्वेश्चन एक क्या है, सत्यापित कीजिए कि y बराबर इतना। अवकल समीकरण बोला है, ध्यान से देखना ना, अवकल समीकरण बोला है, जब भी अवकल समीकरण होता है ना तो ध्यान से देखना। अवकल समीकरण ये दिया हुआ है बराबर जीरो, हम लोग को सिद्ध करना है कि ये लेफ्ट हैंड साइड जो है, ये लेफ्ट हैंड साइड और ये है राइट हैंड साइड, मतलब लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड हम लोग को प्रूफ करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड किसको चूज करें, इसको लें कि इसको लें। मैं बोला था जहां पे ज्यादा टर्म दिया रहता है ना उसको हम लोग लेते हैं और उसको लेते हुए दूसरा टर्म को हम लोग सिद्ध करते हैं। यहाँ पे ज्यादा टर्म ये दिया हुआ है ना तो इसको लेंगे और इसको ऐसे छोटा करते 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 इस छोटे टर्म में पहुंचेंगे और ये तो जीरो है। तो देखो कैसे करते हैं, ध्यान से देखना। मैं सॉल्व लिखा, जो हम लोग को ये बोला है ना वही हम लोग को करते जाना है, जो हम लोग को बोला है वही करते जाना है। मैं अगर लेफ्ट हैंड साइड लिया, अगर आप लोग ध्यान से देख रहे होगे, क्योंकि हमारे पास सर आंख है तो आंख से तो देखते ही होंगे, मैं भी उसी से देखने की कोशिश करता रहता हूँ। ये हो गया, ये जो दिया है लेफ्ट हैंड साइड में, उसी लेफ्ट हैंड साइड को मैं प्यार से लिखा d by d y by d x minus six y. Left hand side किसी को ऐसे करके जीरो लिखने का मन हो रहा होगा, मत लिखना यार, सिद्ध करना है ना, सत्यापित करना ही तो सिद्ध करना होता है। ये देखो अब इसमें क्या बोला कि y को, इसका मतलब क्या होता है मैं बताऊंगा। ये बोल रहा है y को दो बार डिफरेंशिएशन करो x के सापेक्ष, ये बोल रहा है y को एक बार डिफरेंशिएशन करो x के सापेक्ष और माइनस सिक्स वाई। तो हम लोग को y की वैल्यू गिवन है क्या? हाँ ये y की वैल्यू गिवन है। तो ध्यान से देखते रहना। सबसे पहले क्या मेरे को y की वैल्यू गिवन है क्या? Y की वैल्यू क्या है? E की पावर माइनस थ्री एक्स। तो ये y की वैल्यू आ गई, माइनस छः का गुणा कर दूंगा। अभी y की वैल्यू सबसे पहले देखना है, फिर हम लोग इस y को क्या करना है, इस y को एक बार डिफरेंशिएट करना है। देखो y को मैं एक बार डिफरेंशिएट कर रहा हूँ, एक बार डिफरेंशिएशन कर रहा हूँ x के सापेक्ष, x के सापेक्ष। तो डिफरेंशिएशन आप लोग को मालूम है, आप लोग को मालूम है डिफरेंशिएशन। तो क्या होता है डिफरेंशिएशन, e की पावर x का मालूम है, e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x ही होता है। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास तो e की पावर x नहीं है, e की पावर माइनस थ्री एक्स है, तो इसको क्या कर रहा हूं मैं, ये ये जो है, ये जो है इसको ऐसे मस्त ऐसे कर लो, ये जो है इसको मैं क्या करूंगा, x मान लूंगा। ये पूरा चीज बता चुका हूं यार, पूरा चीज बता चुका हूं मैं इंटीग्रे सॉरी डिफरेंशिएशन में। इसको मैं क्या कर रहा हूं, इसको मैं क्या किया, इसको मैं सर X मान लेता हूँ, इसको x मान लिया, इसको x मान लो, प्यार से मानना है, प्यार से, ऐसे गुस्से से नहीं मानना, प्यार से मानो। इसको मैं x मान लिया, सपोज इसको मैं x मान लिया, क्योंकि मेरे पास e की पावर x का ही डिफरेंशिएशन मालूम है। तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन होता है e की पावर x, तो e की पावर x, x नहीं लिखूंगा, जिसको x माना हो उसको लिखूंगा। किसको x माना हो, माइनस थ्री एक्स को, तो ये माइनस थ्री एक्स हो गया। फिर उसके बाद क्या करते थे अपन, उधारी चुकाते थे। हम लोग e की पावर x का फॉर्मूला जानते थे और इसको x माने हैं, पर ये x तो है नहीं, ये माइनस थ्री एक्स है। तो जिसको x माने हैं ना उसको फिर से एक बार डिफरेंशिएशन करते हैं, उधारी चुकाते हैं बोलता मैं। तो जिसको हम लोग x माने हैं उसको फिर से एक बार डिफरेंशिएशन करो, फिर से एक बार डिफरेंशिएशन करो। किसको x माने सर, माइनस थ्री एक्स को माने हैं सर, ठीक है सर। तो आया क्या देख लेते हैं ना, आया क्या एक बार देख लेते हैं, मन नहीं है फिर भी देख लेंगे हम लोग। क्या आया, ई की पावर माइनस थ्री एक्स, यहाँ पे कांस्टेंट को बाहर निकाल रहा हूँ, ये कांस्टेंट जो है माइनस थ्री को मैं बाहर निकाला, माइनस थ्री को बाहर निकाला तो क्या बच गया, d x by x. D x by x क्या होता है, वन होता है। तो मेरे पास finally, finally d y by, finally d y by d x का वैल्यू क्या है, कांस्टेंट को सामने लिख रहा हूं, ये हो गया माइनस थ्री, माइनस थ्री को सामने लिखा ई की पावर माइनस थ्री एक्स, और ये क्या हो जाता है, इसका इंटी सॉरी डिफरेंशिएशन क्या होता है, वन होता है, तो इंटू वन। अब इंटू वन करूंगा तो यही तो आएगा ना, तो इंटू वन करके नहीं दिखा रहा हूं, अरे भाई इसका गुणा एक से करोगे तो यही तो आएगा ना, यही तो आएगा, तो ये एक नहीं लिख के दिखा रहा हूँ, एक नहीं लिख के दिखा रहा हूँ। चलो ये हो गया। तो मेरे पास किसका किसका वैल्यू आ गया, आप लोग देख पा रहे हो क्या, आप लोग देख पा रहे हो? तो मेरे पास तो y का वैल्यू आ गया, ये, ये y का वैल्यू, y का वैल्यू आ गया, ठीक है, यहाँ पे y चाहिए था, y का वैल्यू आ गया, और dy by D x की वैल्यू आ गई, dy by D x की वैल्यू आ गई ये, ठीक है, सब क्लियर। अब मेरे को क्या चाहिए, इसका मतलब क्या होता है ध्यान से देखना, यहाँ पे घात दो दिख रहा है, घात दो, इसका मतलब क्या होता है, दो बार डिफरेंशिएशन करना। तो हम लोग एक बार डिफरेंशिएशन करें, अब इसको एक बार और डिफरेंशिएशन करना है, एक बार और डिफरेंशिएशन करना है, ध्यान से देखना सब समझ में आ जाएगा। यहां पे मेरे को ये y को देखो, y को एक बार डिफरेंशिएशन करना था, अभी ये y को बस देखो, सिर्फ y को, यहाँ पे d square d x, so d square d x square, इसका मतलब इस y को दो बार डिफरेंशिएट करना है। तो y को मैं एक बार डिफरेंशिएट करा तो मेरे को ये मिला, अब इसी को मैं एक बार और डिफरेंशिएट करूंगा, एक बार और डिफरेंशिएट करूंगा तो क्या होगा, देखो डिफरेंशिएशन है ना, तो क्या हो जाएगा, इसको एक बार और कर रहा हूं तो यहां पे ये हो जाएगा d, d का होल सॉरी dy का स्क्वायर ऐसे बोल सकते हैं, dx का स्क्वायर, इसको ऐसे लिखते हैं ना, d स्क्वायर y लिखते हैं, दो बार डिफरेंशिएशन है तो d y square d x square ऐसा नहीं लिखना है, दो बार डिफरेंशिएशन जब होता है तो d square y d x square ऐसे लिखते हैं, है ना। लिखने का तरीका सीखो, लिखने का तरीका सीखो, इसको अभी मिटा देता हूं, कोई काम नहीं रहता तो मैं फट से मिटाता हूं, ठीक है। इसको एक बार और डिफरेंशिएट कर रहा हूं, तो चलो इसको करते हैं, ये माइनस तीन बाहर हो जाएगा, माइनस तीन बाहर हो जाएगा, डी बाई डी एक्स इसका क्या हो जाएगा, फिर से कर देते हैं इसका, ठीक है, माइनस तीन को मैं बाहर कर लिया, तो इसका वैल्यू क्या आने वाली है, ध्यान से देखना ना, d square y d x square, ये माइनस तीन बाहर है। अब देखो इसका जो है डिफरेंशिएशन अभी तो मैं किया था, ये देखो यहाँ पे अभी तो मैं किया था और करके क्या आया, ये आया मेरा, ये आया, आप करके पूरा बता देना, ये आया। इसका डिफरेंशिएशन क्या आया था, अभी तो किया था यार सॉल्व, तो ये आया था इसका डिफरेंशिएशन, तो यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस तीन ई की पावर माइनस थ्री एक्स। अब माइनस तीन और माइनस तीन, माइनस माइनस तो पहले प्लस हो गए, तीन गुणा तीन नौ होता है मेरे ख्याल से, हम लोग ऐसी पढ़ाए हैं यार कि तीन गुणा तीन नौ कर दो करके, तो मैं भी नौ ही आप लोग को पढ़ा रहा हूँ, है ना। तो ये क्या हो गया, माइनस माइनस प्लस तीन तीन नौ, ये हो गया नाइन, नाइन ई की पावर माइनस थ्री एक्स, है ना। तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो मेरे पास किसका वैल्यू आ गया यार, दो बार डिफरेंशिएशन करने पे मेरे को ये आ गया, ठीक है। ध्यान से देखना, पहले y था तो y मैं कर लिया, फिर y को एक बार डिफरेंशिएशन करना था कर लिया, फिर डबल डिफरेंशिएशन करना रहता है तो इसका फिर से एक बार डिफरेंशिएशन किया, इसका फिर से एक बार डिफरेंशिएशन किया। इसका जब मैं डिफरेंशिएशन कर रहा था तो माइनस थ्री को बाहर निकाल दिया और सिर्फ इसी को करा, ऐसी करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे एक्चुअल हुआ क्या है बताऊं, यहाँ पे एक्चुअल हुआ क्या है, ये यहाँ पे एक्चुअल हुआ क्या है, दोनों तरफ, दोनों तरफ ये क्या है, d y by d x है, और यहाँ पे क्या है माइनस थ्री ई की पावर माइनस थ्री एक्स। तो दोनों तरफ एक बार फिर से डिफरेंशिएशन किया तो d बाई डी एक्स, यहाँ पे d y by d x और यहाँ पे d by d x minus three e की पावर माइनस थ्री एक्स, ऐसा हुआ। तो ये क्या हो गया, इन दोनों गुणा होके क्या हो गया, d square y d x square, और यहां से माइनस तीन में बाहर किया तो डी ई की power minus three by d x हुआ। अब इसको मैं क्या कर दिया, डिफरेंशिएट कर दिया। तो दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में मैं d by d x, d by d x का मल्टीप्लाई किया, आप ऐसे भी कर सकते। तो ये ऐसा आया। तो आप लोग को एकदम ऐसा नहीं जाना है कि भाई समझ में नहीं आ रहा है, एक बार डिफरेंशिएशन करना ऐसे करो, दूसरी बार करना है डिफरेंशिएशन, इसी का डिफरेंशिएशन कर दो। और आप लोग को और अगर कुछ समझ में नहीं आया तो फिर इसको देखना मैं क्या किया हूँ यहाँ पे, यहाँ पे क्या किया हूँ ये देख लेना। अब यहाँ से तो सब कर लोगे, ठीक है। तो आगे अब हम लोग को क्या करना है, इस समीकरण, इसको समीकरण एक दे देता हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इन सब की वैल्यू समीकरण एक में पुट कर रहा हूँ, ठीक है। समीकरण एक में मैं पुट कर रहा हूँ, और समीकरण एक में जब मैं पुट कर रहा हूँ ना तो मैं दूसरा वाला पेन लूंगा और आप लोग दूसरा पेन मत लेना। तो देखो डी स्क्वायर वाई बटे डी एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या है उसको लिख देता हूँ। ये मेरा लेफ्ट हैंड साइड चल रहा है, तो उसकी वैल्यू क्या आई, नौ नाइन ई की पावर माइनस थ्री एक्स। फिर क्या है plus d y by d x, d y by d x क्या आया, ये प्लस करो d y by d x क्या आया, minus three, minus three e की पावर माइनस थ्री एक्स, ये आया भाई। हाँ, अब क्या है माइनस सिक्स वाई, तो ये y की वैल्यू है, इसमें माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई कर देता हूँ। ये माइनस सिक्स को ऐसे ही रखा, ये माइनस सिक्स और y की वैल्यू क्या है e की पावर माइनस थ्री एक्स।
अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, इसको जोड़ेंगे घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन ई की पावर माइनस थ्री एक्स, ये क्या हो जाएगा माइनस थ्री ई की power minus three x minus six e की पावर माइनस थ्री एक्स। अब अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे होगे तो माइनस तीन और माइनस छः कितना हो जाएगा, माइनस नौ, ये दोनों जुड़ जाएगा, ये दोनों जुड़ जाएगा, ये दोनों जुड़ जाएगा। तो इसको ऐसे करके मैं मिटा देता हूँ, ये वाला लाइन को बस मैं मिटा देता हूँ, ये वाली लाइन को मिटा देता हूँ। ऐसा मन नहीं करता मेरे को मिटाने का, पर फिर भी मिटाया हूँ, दिल पे कभी कभी पत्थर रख लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो नाइन ई की पावर माइनस थ्री एक्स, इसको जोड़ दूंगा, देखो सेम टर्म है माइनस थ्री ई की घात minus three x minus six e की घात माइनस थ्री एक्स, तो माइनस थ्री और माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, minus nine, minus nine e की पावर माइनस थ्री एक्स। अगर आप लोग ध्यान से देख रहे होगे तो ये और ये कट गया, ये और ये कट गया, तो मेरे पास क्या आ गया, ये मेरे पास क्या आ गया, लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू क्या आई, जीरो, और राइट हैंड साइड की वैल्यू क्या थी, जीरो, तो जीरो ही तो लाना था, तो लेफ्ट हैंड साइड भी जीरो है, तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड भी जीरो है बराबर राइट हैंड साइड भी जीरो है। तो मेरे को आप लोग बताओ ना, आप लोग बताओ क्या लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड हो गया, क्या लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड हो गया? तो देखो यार क्या बेहतरीन तरीके से है। तो ये भी चार नंबर के लिए आ सकता है, ये भी चार नंबर के लिए आ सकता है बोला मैं, ये भी चार नंबर के लिए आ सकता है बोला मैं, ये भी चार नंबर के लिए आ सकता है, चलो ठीक है, ये भी आ सकता है, ठीक। अगर मैं पेपर सेट करता तो वो d y by d x plus p y is equal to q वाला करता मैं, पर मैं तो पेपर सेट नहीं कर रहा हूँ, पर उसका ज़्यादा चांसेस आने का। हाँ ये भी आ सकता है, चलो ठीक है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू देखता हूँ, चलो क्वेश्चन नंबर टू। अच्छा अवकल समीकरण दिया है यहाँ पे, ध्यान से देखना है ना, अवकल समीकरण ये दिया हुआ है, का हल ज्ञात कीजिए, का हल ज्ञात करना है। देखो कैसे हल ज्ञात करते हैं, कैसे हल ज्ञात करते हैं, ध्यान से देखना। अवकल समीकरण बोला है, अवकल समीकरण बोला है तो वेरिएबल सेपरेशन याद रखना। ध्यान से देखो, मैं वेरिएबल सेपरेशन बताता हूँ। यहाँ पे क्या है, d y by d x, okay sir, यहाँ पे दिया है सेक, सेक एक्स, और ब्रैकेट में क्या दिया है, ब्रैकेट में दिया है sec x, sec x plus tan x, okay sir, हाँ हाँ ठीक है ना। अगर मैं सेक का, सेक का अगर, अगर मैं सेक का अंदर गुणा कर दूं तो इसको गुणा कर दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, sec square x plus sec x tan x. देखो ध्यान से देखना मैं क्या बोलने वाला हूं। अवकल समीकरण दिया, अवकल समीकरण में वेरिएबल सेपरेशन याद रखना। वेरिएबल सेपरेशन क्या होता है, x एक तरफ y एक तरफ। अगर x और y का टर्म है तो x एक तरफ y एक तरफ। तो ध्यान से देखो ये पूरा x का टर्म है, यहाँ पे dx है तो dx भी तो x का टर्म है, तो dx को उधर भेज दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, dy हो गया, और dx को उस तरफ भेज दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, ये भाग में है तो उधर जाके गुणा हो जाएगा, तो sec square x plus sec x Sec x tan x, sec x tan x, और ये डी एक्स को मैं इधर भेज दिया, पूरा x वाला एक तरफ y वाला एक तरफ हो गया। यहाँ पे देखो पूरा y वाला एक तरफ हो गया, पूरा x वाला एक तरफ हो गया, ठीक है। ये होते ही इसको समीकरण एक दो। अब क्या करेंगे, समीकरण एक में दोनों पक्षों में हम लोग क्या करेंगे, दोनों पक्षों में हम लोग समाकलन करेंगे। समीकरण एक में दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, तो मैं सिर्फ लिख रहा हूँ समाकलन करने पर, समाकलन आप लोग पूरा लिखना, समीकरण एक में दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, समाकलन, समाकलन करने, समाकलन करने पर, हाँ तो चलो यहाँ पे क्या कर रहा हूँ मैं, समाकलन इंटीग्रेशन कर दे रहा हूँ। तो ये क्या हो जाएगा, integration d y is equal to integration क्या है भाई, सेक स्क्वायर एक्स, यहाँ पे क्या है sec square x plus sec x tan x, sec x tan x, sec x tan x bracket close d x, ठीक है। तो d y, d y, d y का इंटीग्रेशन वाई हो जाएगा। ध्यान से रखना, ध्यान से इधर देखो, मैं आप लोगों को क्या बताया हूँ कि integration one into d x है, वन इंटू डी एक्स है, तो वन का गुणा डी एक्स तो क्या हो जाएगा डी एक्स, तो इंटीग्रेशन डी एक्स क्या होगा एक्स, क्योंकि एक्स के सापेक्ष है तो एक्स हो जाएगा। यहाँ पे मेरा क्या है, इंटीग्रेशन डी वाई है, वाई के सापेक्ष है, तो डी वाई का इंटीग्रेशन वाई। अगर ऐसा होता डी टी होता तो यहाँ पे डी टी का इंटीग्रेशन क्या टी आता, जो यहाँ पे है ना वही आता है, ठीक है। क्लियर है क्या बात? हाँ ठीक है भाई, ये समझ गए। तो डी वाई का इंटीग्रेशन हो जाएगा वाई। अब इसको तोड़ के भी लिख सकते हो, तोड़ के नहीं तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, मैं तोड़ के लिखता हूँ। इसको ऐसे कर सकता हूँ मैं, sec square x d x plus plus sec x sec x tan x sec x tan x d x. देखो ये इंटीग्रेशन में आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ ना फॉर्मूला, तो y is equal to sec square x का इंटीग्रेशन क्या होता है, tan x होता है, tan x होता है, ये tan x plus sec x tan x का इंटीग्रेशन होता है sec x, इसका होता है sec x, sec x। और ये अनिश्चित समाकलन है, पढ़ा चुका हूँ अनिश्चित और निश्चित। कैसे पहचाने, क्योंकि यहाँ पे लिमिट नहीं दिया हुआ है, लिमिट नहीं दिया है, लोअर लिमिट अपर लिमिट, तो ये अनिश्चित समाकलन। अनिश्चित समाकलन में मैं हमेशा यहाँ पे प्लस सी लगाता हूँ, प्लस सी लगाता हूँ, फैमिली ऑफ कर्व को दर्शाता है। ये सब चीज़ आप लोगों को पढ़ा दिया गया है, तो इसके लिए ये आंसर हो जाएगा। और ये आंसर जैसे आएगा तो मुस्कुरा देना, ये आंसर जैसे आएगा मुस्कुरा देना, है ना। ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू भी हो गया। ये आप लोग को याद रखना है, ये ये आप लोग को याद रखना है ये, और ये तो याद है, जो भी मेरा इंटीग्रेशन वाला वीडियो देखा होगा उसको तो आप लोग को एकदम प्यार से याद होगा, मेरे को तो मालूम है। अब देखो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर तीन, ध्यान से देखना ना, ध्यान से देखना। अगर मैं सॉल्व की बात करूं, सॉल्व की बात करूं और सॉल्व की जैसे बात करता हूं तो मैं पेन चेंज कर लेता हूं, है ना। क्या दिया हुआ है, x square, x square d y by d x is equal to two. यहाँ पे अवकल समीकरण दिया है, तो ध्यान देना अवकल समीकरण में सर बोले थे कि ऐसा भी कभी आया अवकल समीकरण को हल करो तो वेरिएबल सेपरेशन का ध्यान रखना है, एक्स वाले एक तरफ वाई वाले एक तरफ, एक्स वाले एक तरफ वाई वाले एक तरफ। कैसे देखो झूला झुला रहा हूँ ना, आज एक बच्चे को झूला झुलाया तो याद आया। हाँ तो चलो देखो एक्स वाले एक तरफ वाई वाले एक तरफ। अब बात होती है कि सर ये तो ना एक्स है ना वाई है, तो कैसे करें, तो आपकी मर्जी जहाँ रखना है रखो, आपकी मर्जी जहाँ रखना है रखो, आंसर कोई अगर डिफरेंट भी आएगा तो वो गलत नहीं होगा। तो चलो मैं x को एक तरफ भेज रहा हूँ, तो सबसे पहले मैं किसको भेजा, ये एक्स स्क्वायर डी वाई, सबसे पहले डी एक्स को उधर भेज दिया तो ये हो गया टू डी एक्स। अब यहाँ पे तो x वाला है और ये y वाला है, x वाले को एक तरफ भेजना है तो इधर भेजता हूँ, तो ये हो जाएगा d y is equal to two d x, ये गुणा में तो इधर जाके भाग में हो जाएगा तो ये एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब दोनों पक्षों में क्या करूंगा मैं, समाकलन करने पर, तो प्यार से लिखना ना, नफरत से मत लिखना कि इसको समीकरण एक दे दो। समीकरण एक में दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, आपका मन हो चाहे ना हो आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि आप लोग को नंबर चाहिए। समाकलन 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 करने पर, समाकलन करने पर, हाँ चलो समाकलन ही कर रहे हैं ना, हाँ भाई चलो कर दो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये d y d y is equal to is equal to two by x square d x, ठीक है, क्लियर है। अब डी वाई का तो y हो जाएगा, डी वाई का तो y हो जाएगा। अब इसको कैसे करूं, सबसे पहले ना इस दो को बाहर कर देता हूं, दो को बाहर कर देता हूं तो one upon x square d x बचा। अब सर कैसे करें, अरे बाप रे सर कैसे करें, अरे यार इसको ऊपर ले जाओ ना, इसको ऊपर ले जाओ। ऐसे वाला क्वेश्चन पूरा करा चुका हूँ, इंटीग्रेशन जब चालू कराया था। यहाँ पे क्या है, एक बटा एक्स स्क्वायर है तो ये ऊपर आ जाएगा एक्स की घात माइनस दो डी एक्स हो जाएगा। आप लोग को जानकर अचंभा होगा कि ये वाला हम लोग फार्मूला पढ़ चुके हैं, एक्स की घात एन डी एक्स वाला फार्मूला पढ़ चुके हैं, जो कि होता है एक्स की घात एन प्लस वन बटे n plus one plus c, ये फार्मूला होता है और ये फार्मूला बता दिया गया है, वही यहाँ पे लगेगा और यहाँ पे एन की वैल्यू माइनस टू है। तो आप लोग ध्यान से देखते रहना ना, इधर इधर ध्यान से देखते रहो। चलो हाँ हाँ ये हुआ, ये कहाँ पे पहुँचा मैं, यहाँ पे पहुँचा। तो ये देखो y is equal to y is equal to two, तो यहाँ फॉर्मूला में लगाया तो x की पावर क्या है n प्लस वन, n क्या है माइनस टू है, तो ये n n n तो माइनस टू है, माइनस टू प्लस वन, यहाँ पे भी माइनस टू प्लस वन, ये ख़त्म करो और प्लस सी लगा दिया मैं, प्लस सी लगा दिया, कोई दिक्कत वाली बात है क्या, कोई दिक्कत वाली बात है क्या, चलो ये मैं लगा दिया। अब क्या आया यार आंसर, आंसर आ गया ना डायरेक्ट, ये देखो आंसर मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, y is equal to y is equal to y is equal to ये टू टू और इसको घटा दो ना, minus two plus one minus one होता है, x की पावर माइनस वन और इसमें भी माइनस वन माइनस वन और यहाँ पे प्लस सी कर दो, यहाँ पे प्लस सी कर दो, आ, सब चीज़ सही जा रहा है, सब चीज़, हाँ चलो देखो यहाँ पे अब इसको क्या कर सकता हूँ मैं, ये माइनस इधर हो गया तो ये माइनस टू माइनस टू और ये x की घात माइनस वन प्लस सी, क्या मैं x की घात माइनस वन को ऐसे लिख सकता हूँ, माइनस टू, इसको एक बटा एक्स लिख सकता हूँ, एक बटा एक्स plus c. तो ओवरऑल मेरा जो आंसर आया ना, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ y is equal to overall जो आंसर आया minus two by x plus c, ये ना मेरा आंसर है, ये मेरा आंसर है यार। तो देखो क्या बेहतरीन तरीके से हुआ, क्या बेहतरीन तरीके से हुआ। तो, तो क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर दो और क्वेश्चन नंबर तीन कल आया। पहले ही क्वेश्चन तो मैं तो एकदम धमाकेदार ले लिया था और क्या दिख रहा था, क्या दिख रहा है कि नहीं बोलो, है ना, ये होती भाई फीलिंग। तो यहाँ पे मैं वीडियो का अंत करता हूँ। अब हम लोग इसके आगे के क्वेश्चन देखेंगे, इसके आगे के क्वेश्चन देखेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि दो वीडियो में ख़त्म कर दूं, अगर दो वीडियो में ख़त्म नहीं होगा तो तीन वीडियो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो मिलता हूँ बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय।